मंचा सिन सभी अधिकारी और देश के कोने कोने से पहली दफा जो संयुक्त अधिवेशन संयुक्त शिविर हो रहा है केंद्री विद्ध्याले और नवोदे विद्ध्याले के सारे प्राचा रोका मैं तह दिल से स्वागत करता हूँ ये पहला इस तरह का स्वागत ये पहले दफा इस तरह का शिविर हुआ है इसके बारे में मैं कहूंगा लेकिन शुरू में जिस आपका सबका प्राड़क क्या होता है इसिता क्योंकि हर बच्चे में ठूस ठूस कर गुण भरे होते है मा को पिता जी को और शिक्षक का काम ये है कि उसको ढूनना उसको आउसर देना और अगर दिया तो क्या होता है इसका एक इशिता उधारना उसके लिए जोड़दार तालिया बचाएंगा अभी मैंने एक ही सवाल पूछा कि आपको किस ने सिखाया तो बहुत सारे आप वो संगित के जिस तर पे है तो वहां तो बहुत प्रसिद्ध गायद भी सिखाएंगे सिखाया भी होगा लेकिन उसने कहा मुझे चक्रवर्ती मैडम ने छे साल सिखाया जो केंद्री विद्यालेक की प्रिंसिपल थे देखो ये देखो वहां है उनके लिए भी जोड़दार तालिया यही एक मात्र प्रोफेशन है मैं मंत्राले में देखता हूँ अधिकारी सची होता है तो क्या रुबाब होता है लेकिन जब रिटायर होता है तो दूसरे दिन उसके घर कोई नहीं जाता एक ही प्रोफेशन है दुनिया में वो शिक्षक का है कि जहां 30 साल बाद भी भरे बजार में छात्र मिलेगा तो आपके वो पाउच होएगा यह केवल और केवल शिक्षक में होता है और मुझे तो बहुत ही नाज है मैं एक जिला परिशत के शिक्षक का बेटा हूँ और इसलिए तनखा रोजमर्रा की बाखी जरुरते मांगे यह तो होता रहता है लेकिन यह जो शिक्षक का सम्मान है चात्रो द्वारा यह दुनिया में किसी प्रोफेशन में नहीं है शायद Dockter को होता है, लेकिन Dockter को भी ठीक होने पर उसको हम कहते हैं बाकी मिले तो नमसकर करते हैं पांचोंक供े नमसकर के वर्ड टीचर को ही करते हैं, यह एक विशेस्टा है तो फिर हमारी जिम्मेवारी भी बढ़ती है और आज मैंने जब चर्चा की कि ये शिविर करे क्योंकि रोज मैं सुनता हूँ कि सरकारी स्कूलों की स्थिती बहुत बत्तर है, खराब है क्या है, ये नहीं, वो नहीं मैंने का कमाला है, ये केंद्रिय विद्याल है और नवोदे भी तो सरकार के है और वहाँ अगर एक नवोदे का सीट के लिए साथ साथ विद्यार्थी परिक्षा देते है एंटरंस एक्जाम देने वाले एक मात्र परिक्षा है एंटरंस एक्जाम देकर छंटी में प्रवेश और सी बेसी का रिजल्ट 85% है प्राइवेट स्कूलों का रिजल्ट 82% है और केंद्रिय विद्यालेवर नवदेग का रिजल्ट 98-99% है कौन कहता है सरकारी स्कूल अच्छे नहीं होते हैं केंद्रिय विद्याले में प्रवेश के लिए लेकिन हम भी बढ़ाएंगे मैंने कुछ स्कूल सी साल डबल शिप्ट किये है और भी करेंगे और नए स्कूल भी खोलेंगे क्योंकि मोदी सरकार की घोशना है सबको शिक्षा अच्छी शिक्षा मैंने पूछा अनिक जगह मैं जाता हूँ यह सवाल पूछता हूँ कि क्या है केंद्रिय विद्याले में अलग क्या है नवदे में अलग और क्या नहीं है जो दूसरे सरकारी स्कूल है तो एक उत्तर मुझे अभी मैं मध्यप्रदेश भी कहा था तब ऐसे इस प्रिंसिपल मुझे स्वागत के लिए आते तो मैं उनसे बात करता रहता हूँ तो तो जिला परिशत के स्कूल में अगर प्रिंसिपल ने एक हाट टीचर अगर अच्छा काम नहीं कर रहा है इसके लिए को उसको मेमो दिया तो शाम को प्रिंसिपल को ही मेमो मिलता है आप कितने भाग्येशाली है यह समझ लेना कि सरकार ने और सिस्टिम ने एक अकाउंटिबिलिटी की व्यवस्था और आपकर डेलिगेट करके जिम्मेवारी दी है तो आप पर विश्वास रखा है इसी कारण आपके लीडर्शिप के कारण ही यह केंद्री विद्याले और नवदे विद्याले का जंड़ा फैर रहा है और इसके लिए बढ़ाई आप सब कि ऐसे शिवीर मैं अभी बोल रहा था इसका जड़ा सिस्टिम करो मैंने आने के बाद उच्छे शिक्षा में वाइस चैंसलर का सम्मेलन शुरू किया हमारे सरकार में बड़ी विचित होती अपने साइलोज में लोग काम करते तो केवल सरकारी जो कुलपसी गुलाते थे उनकी बैठम गुलाते थे हैं पत्व क्या यह वैस चंसल्र सब्सक्राइब संसल्रें वो प्राइवेट के स्यर्ट यनुवर्श चंसल्र के कोई पराए है और भारत के इस सभी 900 वाइस चंसल्र का तीसरी दफ़ा हमने सम्मेलन किया है हर वर्ष में करते हैं ऐसे आपका भी एक वर्ष केंद्री विद्याले अलग से मिले एक वर्ष जेन भी के मिले और तीसरे वर्ष दोनों मिले इस तरह का एक परिपाठी बनानी चाहिए इसका बहुत लाब है लेकिन मुझे पता चला इस बार जड़ा बाशनों का ओवर्डोस हुआ है अगली बार मैं ऐसे होने नहीं दूँगा आज ही मैं आपके सामने ही गोशित कर रहा हूं कि कैसे कारेकम रहेगा तो फिर ये कुछ भी बनाएंगे तो आप कहोगे कि ऐसा नहीं है ऐसा है रोज तीन तीन सेशन्स होंगे और तीन सेशन्स में एक सेशन उद्गाटन का हुआ जो कल सद्गूरु जी ने किया और बहुत अच्छा हुआ होगा आपको पसंद आया और एक समापन का भाशन हो बाखी कोई भाशन नो भाशन केवल आपके होंगे मैं पर्यावरण मंत्री था मैंने मेरे विभाग के शिविर किये अधिकारी आते थे और मैं सुरू से दो दिन पूरा यहां बैटा था नोटबुक लेकर और पेन लेकर और हमने चार विशय रखे थे चार विशय रखे थे कि भई हमने कोई अच्छा इनोवेटिव प्रैक्टिस किया है जिसमें सफलता मिली है जिसका रिजर्ट अच्छा आया है लोगों ने भी ऐसा करना चाहिए आइसा जिसको लगता है वह आपना प्रेजेन्टेशन भेज़े अनिक लोग भी सते थे उस future इसे 15 प्रेजेंटेशंस हम सिलेक करते थर पांच-पांच मिनिट समय देते थे उनीका वह प्रेजिट करते थे मेल सुनता था अच्छे प्रेक्टिस माइबेस प्रेक्टिस फिर दूसरा हमने विशे लिया था कि जिनों ने अपने काम में जनर सहभागीता ली क्योंकि स्कूल का भी आपको सारा सरकार देती है लेकिन आप वहां के लोकल कॉम्मुनिटी को कितना इंगेज करते हो वह बहुत महतोंपूर्ण है और इसलिए जिसने समाज की सहभा गिता और केंग्री विद्याले कहा है यह पता यह लोगों को अइसा नहीं तो केंग्री विद्याले एक बहुत आकरशन का केंगर बन गया ऐसा करने के लिए जो जो काम करते हैं तो जनल सहबागीता कैसे मैंने निश्चित की ये बताने वाले दूसरा सेशन 15 वक्ता पाच पाच मिनिट फिर तीसरा सेशन हमारे कानून और नियोमों में क्या बदला होने चाहिए उसके बारे में लोग सुझाओ दे वो भी जिसके पहले हम हमारे तरफ इमेल से प्रेजेंटेशन मंगाते हैं जिनका अच्छा है ऐसे पंधरा लोगों को वो एक बोलने का मोखा मिलता है बाकि सबके तो लिये ही है और चौथा सेशन कि हमारे तौर तरीके में कि हम जिस तरह से करते हैं समझो यहां है हम पढ़ाते कैसे हैं हम रहते कैसे हैं हम टीम वर्क कैसे करते हैं बहुत सारे आयाम हैं उसमें क्या बदलाव कर सकते हैं आप बोलोगे अधिकारी और नेता सुनेंगे भाषन केवल दो होंगे बाखी कोई भाषन नहीं होगा भाषन आपके होंगे आईसा शिवीर ज्यादा उपयोगी होता है और इसलिए अगले साल इस बार एक अच्छी शुरुवात की है अगले साल इसमें और अच्छा सुधार करेंगे सुधार का कभी अंत नहीं होता there is no कि yes I have achieved and nothing to achieve ऐसा कभी नहीं होता उसी दिन से पतन शुरू होता है जब लगता है कि हमने तो आसमान छू लिया ऐसा नहीं होता आसमान जितना उन्चा जाओगे उतना आसमान और उन्चा होता जाता है यह उसका हमें सबूत है और उसके लिए काम करना है low aim is crime high aim we have to have तो यह करने के लिए है मैं जब यह विशय बता रहा था तो सबसे ज़्यादा ताली हमारे नियम और कानुन क्या बदलना चाहिए इस पर मिली मैं भी तो शिक्षक ही हूं तो मैंने समझ लिया आपका इशारा कहा है लेकिन फिर मैं बताना चाहता हूं कि जैसे हमारे ट्रांसफर्स मुद्दे से ही शुरू करते न तो ट्रांसफर का एक फॉर्मिला बना है कि भई ये घटक है तो इसको पांच मार्क है इस घटक है तो दस मार्क है इस घटक है तो तीन मार्क है जो भी एक फॉर्मिला है आप सबको वालू है ना और एक ऑनलाइन की व्योस्ता है मैं तो ये भी कहने को तयार हूं कि अब ये फॉर्मिला तीन साल अमल में आया चार साथ तीन साल हो जाएंगे तीसरा चक्र चल रहा है अब तीन साल के बाद सभी इन टीचर्स को ही एक पंद्रा दिन का विंडो रखो कि जब कोई सुझाव देने है कि फॉर्मिला में क्या बदलाओ होना चाहिए पूछ लो आप भी दे दो लेकिन एक बार फॉर्मिला तय हो गया कि फिर मेरे यहां पत्र नहीं आने चाहिए मैं लीगल नोटीस नहीं किसी को दिया हूँ कि भाई पॉलिटिकल इंफुलेंस क्या ला रहे है यहन्ने मुझे कभी-कभी आश्यर लगता है कि आपकी टीचर्स किने 40,000 चालीस हजार टीचर्स केंडरी विद्या लेके उसमें साथ हजार टीचर्स फॉर्मिला से तबादला हो रहा है सबको फॉर्मिला मालूम है तब भी मेरे पास हजारों पत्राते यहन्ने मुझे लगा मैं शिक्षा विभाग का मंत्री हूँ जिसमें कोई शिक्षा नीटी पर बोलेगा कोई मुझे यह बोलता ही नहीं केवल ट्रांसफर का आरजी देता है अगले साल से में बंद करने वाला हूं आपको सुधार का एक मौका मिलेगा अच्छा सुधार करो बहुत exceptional rare case होती है उसका भी उसमें है वो तो हम मानवी समवेदना तो सबको है लेकिन system से चले अच्छा करें लेकिन मेरी कोई शिकायत नहीं आपसे क्योंकि किसी को भी लगता है लेकिन मेरी मार शिक्षक थी एक देहात में थी मेरे पिता जी पुना में रहते थे हम चार घंटे के दूरी पर थे लेकिन 12 साल उसने तबादला नव मांगते हुए वही का नाम किया यह महिने जिया है बच्पन से तो आपको मंत्री बिया यसा मिला है कि जिसको सब मालूमी है तो यह होता है लेकिन दूसरा आज हम कहे के लिए इकटा हुए तो लीडर्स है वी आर लीडिंग अवर बेस्ट कू स्कूल्स लीडिंग करने के लिए क्या ज़रूरत होती है पहले तो आप टीम वर्क करते हो की नहीं सब को लेकर चलते हो की नहीं काम डेलिगेट करते हो की नहीं उसके आगे काम अच्छा करने पर उसका एप्रीसियेशन करते हो की नहीं क्योंकि दोश होता है तो जरूर आद भी बोलता है एप्रीसियेशन बहुत कब करता है कंजू सी ना करो किया हम यह करते हैं यह जो करते हैं वही सफल लीडर होते हैं मेरे राजनीती में गुरु थे उन्होंने मुझे एक बार बताया अब मैं तो प्रवक्ता रहां तो मुझे टीवी पर जगडा करना पड़ता ही है लेकिन उन्होंने सिखाया कि what we have to win कोर्ट में जाएंगे टीवी पर डिबेट में जाएंगे कहीं जाएंगे तो अर्गुमेंट जीतना होता है लेकिन जिन्दगी में अर्गुमेंट नहीं जीतना है व्यक्ति जीतना है जिसके साथ हम काम करना है we have to win the one the person यह करना है लेकिन उसके लिए अपना मन खुद का प्रसन्न होना चाहिए अपके मन में समाधान का भाव होना चाहिए और आनन्दाना चाहिए जो काम हम कर रहे है उसमें मैंने देखा है अनेक जगह केंद्री विद्याले और नवदे की बात नहीं कर रहा हूं बाती जगह मैंने देखा है शिक्षा अगर स्तर गिरा है तो जिसका last choice शिक्षक बनना है वो बना है मुझे आप first choice जिसका शिक्ष शिक्षक बनना चाहिए यह व्यवस्ताम लाना चाहते हैं इसलिए हम चार साल का इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स कर रहें अगले साल से शुरू होगा यह वैवीड बेस्टेड बीकॉम बेड़ चार साल का integrated course होगा तो जो admission लेता है बारावी के बाद तभी वो ताय करता है कि मुझे शिक्षक बनना है ऐसा it should become a profession of choice not a profession of leftover और इसलिए यह हमें करना है हमने भी निर्मे करना शुरू किया है आनन्द आना चाहिए सिखाने में कितना आनन्द आता है क्योंकि सामने एक छात्र बैठा है जिसका जिसको जो बताओगे वैसे वो करने लगता है उसके अंतर प्रेरना भी है उसको जगाना है उसमें अंदर गुन है भरे हुए उसको आउसर देना है लोज शिक्षक के जीवन में इसे दो उधारण तो मिलते ही होंगे कि भाया आज छात्रों ने नया ही बता है घर में जाकर हम बात करते हैं तब यह बताते हैं आज इस ने तो ऐसा कहा, आज इसने ऐसी कलपना किया, हमें सोचा ही नहीं था, ऐसा बात किये उसने तो ये होता है इसमें हम पैशन से लगते है क्या क्योंकि विदाउट पैशन यू कांट डू इट लोगों को राजनेता पॉलिटिक्स में क्या है एक प्रॉब्लम है पॉलिटिक्स इस मोस् मिसंडर्स्टूड और अंडर्रेटेट प्रोफेशन इन आवर कंट्री जोगों लगता है आईश है ऐसा जिनको लगता है सारे मित्रों को मैं के तो मेरे साथ दो तीन दिन चलो सारे पस्त हो जाते हैं इतना आसान नहीं होता है इनी प्रोफेशन हर प्रोफेशन का एक यह है लेकिन शिक्षक का प्रोफेशन तो पूरा पैशन है और अब तो ग्यान इतने तरीके से सामने आ रहा है अब हमने स्वैयं के माध्यम से टीचर ट्रेनिंग के अच्छे अच्छे लेक्शर का एक हजार लेक्शर का बहुत अच्छा प्रोग्राम पूरे साल भर चलाया और भी चलता रहेगा और उसके साथ साथ अभी दिख्षा प्लाटफॉर्म का भी नए तरह से फिर से विकस होने जा रहा है बाकी भी साधन उपलबदाइब फ्री सॉफ्ट्वेर से मैंने महराष्ट में देखा गुजरात में देखा जिला परिशत किया अनेक मोटिवेटेड पैशनेट टीचर्स ने खुद होके डिजिटल क्रांती लाई है शिक्षा क्लासरूम में डिजिटल क्लासरूम बना दिये सरकार की रहां नहीं देखी यह करते हैं लोग यह नया निर्माण है और इसके लिए हमें सबको काम करना चाहिए तो वह पैशन शुड़ नॉट भी मिसिंग अगर किसी को लगा कि हम गलत रास्ते पर आ गए तो अभी भी बाहर जाने का रास्ता है बट एक बार आये तो मन से आओ कुछ भी करो वह मन से करो दिल से करो तो चेहरे पर प्रसन्नत आती है हसी आती मुझे लोग पूछते कि आप हसते अच्छे हो तो क्यों मैंने का हसता यह दिल का आइना है चेहरा क्या होता है आपके दिल का आइना है आप प्रसंद रहोगे तो वह प्रसंद आता चेहरे पर जलगती है और इसलिए यह पैशन से काम करना चाहिए और हमें आदर्श तैयार करके वैसे बीहो करके वो देना चाहिए और हर शिक्षक होता ही है वैसा पैशन इडली काम करने वाला मेरे मान ने चार लेसंस दिये जो मैं कभी जिन्दगी में भूला नहीं हूँ उन्होंने अमें पहले सिखाया कि कभी भी तुलना मत करो डूंट कंपेर क्योंकि कंपेर से दुख होता है मन को तकलीफ होती है और अगर कंपेरिशन करना ही है तुलना करनी है तो अच्छे के लिए उपर देखो यह गुनों के लिए उपर देखो और परिस्तिति के लिए नीचे देखो यह एक मंत्र कि पढ़ो अरे भाई वो कितना अच्छा बोलता है कितना अच्छा पढ़ा सकता है कितना अच्छा गाना काते हैं कितना अच्छा काम करते हैं गुनों के लिए उपर देखो और परिस्तिति के लिए नीचे देखो अरे भाई उसको तो विचारे को पाउं भी नहीं है फिर भी मेनद कर रहा है कितने लोग गरीबी में है फिर भी अध्यान कर रहा है लाइड भी नहीं है घर में फिर भी ताकत से अध्यान कर रहा है परिस्थिति के लिए नीचे देखो गुणों के लिए उपर देखो जिन्दे की प्रसंद में होती जाती है मेरे चौथी में मेरे घर में मेरे पेपर्स मा के पास ही आये कि एसेस करने के लिए क्योंकि वो टीचर थी तो आये तो उसने मुझे दिखाए नहीं पेपर्स में कितने मार्क दिये मुझे तो क्लास में मिला तो मैंने देखा दो मार्क कम है तो मैंने कहा घर में आकर जगड़ा किया कि यह क्या है मुझे दो मार्क कम दिये है तो बोली हां मैंने दो मार्क कम दिये है क्योंकि कोई ये न कहे कि शिक्षक ने आपने बेटे को दो मार्क जादा दिये है इसलिए कम दिये चरित्र का निर्मान शिक्षकों के ऐसे प्रेणादाई बीहेवियर से होता है अगर अजन्था एलोरा का हम गुडगान करते हैं तो हजारों साल पहले जिन शिल्पकारों ने वह शिल्प तयार किया पत्थर से उनकी दूरदुष्टी है उनकी कला है देश तैयार होता है अच्छे लोगों से और अच्छे लोग तैयार करते हैं शिक्षक इसलिए शिक्षक जैसा प्रोफेशन कोई भी नहीं यह हमें समझना चाहिए अब छोटे मोठी नए प्रयोग को आप करते रहें हैं हम के विएस का और जेनवी का वेबसाइट अच्छी अपडेटेड अच्छी मस्त देखने जैसी करो और करने के बाद आपको भी आनंद आएगा वहां एक टीचर् जिन्नों ने भी बेस ट्रैक्टिस किया है वो उसमें डालेंगे अनंद आएगा और कोई सफलता मिली है उसका भी जिकर करें क्योंकि अभी शिक्षकों ने गाना गाया वो भी तो कितने मन से गा रहे थे उनके ऐसे गुणों का जतन करने के कारण ही स्कूल का लवकिक बढ़ता है स्कूल की किरती बढ़ती है और इसलिए आज मैं लंबा भाशन देने नहीं आया हूँ आपसे समवाद कर रहा हूँ और उसमें मुझे इतना ही कहना है कि यूर रोल इस सो इंपॉर्टन टीचर्स रोल इसको हमें कभी बूलना भी नहीं चाहिए और उस दिशा से क्या किया आप लोग डाइरी रखते हो कि नहीं मुझे पता नहीं लेकिन जो अच्छे काम किये जो अच्छी सफलता मिली उसकी यादे बाद में धूबिल हो जाती है लिखना चाहिए और नवदय में तो एक कैंपस पर ही रहते चात्र और चात्र और प्राध्यापक अध्यापक और केंद्री विद्याले में भी इतना समय हमें एक साथ है और सभी टाइप के लड़के आते हैं लड़के लड़किया 25 परसेंट कोटा से भी आते हैं जनरल लॉट्री से भी आते हैं बाकी ट्रांस्फरेबल जॉब से आते हैं तो इकॉनमिक स्टेटस अब स्टूडन्स का एकदम एकदम गरिब से एकदम आमिर तक भी हो सकता है तो वो जो स्तिती है उसमें कैसे साबन जसे बिठाए चात्रों में कैसे आनंद आएगा कैसे खेल कुद में आगे जाएंगे कैसे लाइबरी में पढ़ते रहेंगे पड़े भारत बड़े भारत कैसे होगा खेले इंडिया खेले इंडिया कैसे होगा केवल अध्यान और पर learning is comprehension, communication, that is important, तो comprehension आता है क्या, समझा है क्या, और समझा है तो समझा सकता है क्या, ये दोना महतुपूर्ण है, और इसलिए ये बहुत interesting professional है, आप सब का यहां शिवीर हुआ, मुझे बहुत खुशी है, भारत सरकार ने चार-पाच नए कारिकमताई किये है, पहलो तो we have come out with learning outcomes, क्योंकि बार-बार मुझे मन से दुख होता था, कि आठवी का छात्र, पाच्वी का पार्ट नहीं पड़ सकता, सात्वी का छात्र, चाउत्र का गणित नहीं कर सकता, ये केंद्री विद्याल है और न लेकिन कुछ जगह है, तो क्यों है, मैंने एक स्कूल का परिवर्तन किया, वो केवल बताता हूँ, बुंदेल खंड में पाल दे वह है, चित्र कुट के पास, मैंने सांसद आदस गाम योजना में वो लिया, पहले दिन मेरी आदत है, मैं स्कूल में गया, मैं शिक्षा मंतर कि और मैंने का 12 का भूले 28 पर Milliarden का जातन से आते हैं, मैंने का जाता कैसेआतेOY किलो मिटर जातार से चातर आते हैं, मेरे पेरेंट्स को मैंने सब की मीटिंग लिए और पेरेंट्स को बताया आपको तीनी सवाल रोज अपने बेटे-बेटी को पूछना है क्या सारे टीचर्स आये थे क्या कि मैं जिला परिश्यत की बात कर रहा हूं कि दूसरा आज क्या पढ़ाया कि यह दो सवाल पूछते जाओ रोज नहीं समझेगा तो भी इतना उत्तर लेलो एक अकाउंटिबिलिटी तैयार हुई सारे शिक्षक आने भी लगे फिर उनका डायेट में मैंने बताया कि इनकी लिए 15 दिन का विशेश कोर्स करो थोड़ी धूल जटकने की जुरुरत है तो पंधरा दिन का कोर्स किया तो ने ने तौर तरीके सिख्या है और टीचर्स वही जो पीछले महिने कुछ नहीं सिखा रहे थे दिरे दिरे अच्छे सिखाने रगे रेमीडियल क्लासे शुरू है और ये एक साल नहीं हुआ अब चारो साल 90 परसेंट और रिजल्ट परिशन स्कूल का है ये बदलाव हो सकता है तो शिक्षक की इतनी बड़ी भूमी का है और इसलिए हमने लर्निंग आउटकमस निकाले लर्निंग आउटकम is competencies to be achieved by the student in each subject in each class वो सब डिफाइन किया है हर subject में क्या आना चाहिए चात्र को क्या समझना चाहिए और उसको कैसे अच्छे उकरे इसका भी handbook तयार किया NCRT ने I hope that all you must have got it that's a very interesting handbook I found it very useful तो वो तयार किया अभी हम स्कूलों में नए ना स्पिरिट अभी समग्रण शिक्षा किया समग्रण शिक्षा में एक्सेस भी है इक्वीटी भी है क्वालिटी भी है और रिसर्च और इनोवेशन भी है अभी जहां अटल टिंकरिंग लैब शुरू हुई वहां स्कूल का महल सारा बदल जाता है च्छटी से बारावी तक के छात्र रोबोटिक्स ठीडी प्रिंटिंग और अनेक ऐसे अधुनी गुपकर्णों के साथ काम करते हैं प्रयोक्षाला में यह अधुत काम है यह मोदी जी की वीजन है अभी डही अजार स्कूलों में हुआ है आने वाले एक साल में पांच अजार स्कूल पूरे होगी है उसके साथ साथ हमने पाथवी और आठवी में परिक्षा लेने का देने किया क्योंकि राइट टू एजुकेशन में एक बड़ी गलती हो गई कि परिक्षा ही नहीं तो उसके कारण यह रिजल्ट आया दस साल एक नुक्सान हुआ समाज का इसलिए हमने सभी राज्यों के शिक्षा मंतरी इकटा हुए उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि परिक्षा कोई बोज नहीं है परिक्षा हर रोज आदमी को देनी ही पड़ती है यह तनाव का कारण नहीं है लेकिन यह खुद को टेस्ट करने का आगे बढ़ाने का प्रियास है उसका नाम परिक्षा है और इसलिए 25 राज्यों की मांग थी कि हमें बदलन चाहिए चार राज्य कहते थे कि नहीं हमें नहीं हमें जो जैसा नो डिटेंशन पॉलिस है वैसा ही चाहिए मैंने तुरन रास्ता निकला कि यह अधिकार हम राज्यों को देंगे कि लेना नहीं लेना आप तैकुरू लेकिन हम बिल पास करेंगे और मुझे खुशी है कि के सहमती से यह पिछले अधिवेशन में यह बिल पास हो गया अब कानुन बन गया अब लागू हो गया और इस साल से 15-20 राज्यों में यह परिक्षा इसी एप्रिल से प्रारंब हो रही है यह एक नई शुरुगा थे इसके साथ साथ हमने ncrt की किताब प्राइवेट स्कूलों में ncrt की किताब में इसे चार पैरगाब बदल के नया किताब प्राइवेट पब्लीशर का आता है और पचास रुपे के किताब की किबख 300 रुपे 400 रुपे इसी रखी जाती है मैंने कुछ कंपल सभी नहीं किया लेकिन हमने ncrt के बुक्स का एक सारा शिडूल तैयर किया और सभी पेरेंट्स को मैंने बताया क्या आप आपके स्कूल को बताओ कि ncrt की किताब बेलो कि तीन साल पहले 2016 में मैं मंत्री बना तब दो करोड किताब एक खबती थी ncrt की इस साल के ओरडर हमारी साड़े साथ करोड है इतना बढ़ावा हुआ अब Crash ऑगे इसन्टी विए पहले अबने यह जो समक्रशिक्षा उस में खेलो इंडिया खेले इंडिया बड़े भारत बड़े भारत हर स्कूल को लाइबरी के लिए जिला परिशद के स्कूल को भी सभी स्कूलों के लिए सरकारी स्कूलों को बाच हजार रुपे से बीस जार रुपे हर साल हम लाइबरी ग्रैंड देंगे हर साल पाच हजार से बीस जार रुपे स्पोर्स एक्विप्मेंट ग्रैंड देंगे खेलना चा साथ वो अपना काम पैशन से करे विजन से करे देश बनाने वाले आप ही लोग है और इसलिए जब मैं आया तो मैं हाथ कर रहा था इधर क्योंकि मैं आधिकारियों को बता रहा था यहां वहां जो उपर बैठे है वो दिखी नहीं रहे थे अंधेरे में थे मैंने का शिक्षक है वही तो प्रकाश में आना चाहिए और इसलिए वहां भी लाइट मेने शुरू करवाए है अगर आप चेहरे ही नहीं देखो गया आप अगर समुदाय देखो गई नहीं तो कैसे भाशन होगा नहीं होता और इसलिए आप एक अच्छा काम में लगे हो यह शुरुवात न भी हमने मान्य किया है कि 1921 में पिसा की टेस्ट भारत के चात्र देंगे और मुझे पूरा विश्वास है हम दुनिया में भी आउवल नंबर प्राप्त करेंगे यह हम कर सकते हैं और यह करने वाले आप सभी हो इसलिए आप सब को बहुत बहुत शुब कामना देता हूं जैहिन